महा महीम राश्पती जी, आदर नियोप राश्पती जी, गाओं गरीब किसान मजदूर के रड़ा समराथ भारत के प्रधान मंत्री जी, लोक सभा के मानने अध्यक जी और सभागार में उपस्थित, सभी सम्मानित, भूत्पूर्श शान्सद और आमंतित, सबों को मैं सादर नमस्कार करता हूँ. मुझे ये उत्पूर्श्ट कैसे समझा गया? न मेरा बाप उत्पूर्श्ट, न मेरी माँ उत्पूर्श्ट, न मेरे खंदान में कोई उत्पूर्श्ट, न मुझे किसी का अनुग्रह, न किसी का अनुकम्पा, न किसी का मेरे पीछे नाम, न मेरे पीछे, कुछ लेकिन फिर भी मुझे उतकरिष्ट चूना गया, मैं उत्चूनने वाले को हिरदेश धनवाद देता हूँ भाई आपने ये गाओं के कीचर में से हीडे को कैसे पाचान लिया अब तक तो कितने पाउं लगे, कितने थोकर लगे, कितने अपमान सहे लेकिन जब मैं बैठा करता था, तो मेरी पत्नी मुझे कहा करती थी कि आपको कभी उतकर सांसत का पुरश्कार मिलेगा, कोशिस करिए तो मैं कहता था, मैं कोशिस क्या करूंगा, क्योंकि उभी राजनिती में है, बर्षों से सक्रिये रही हम संकर पारवती जी के जैसे संबाद करते रहते हैं तो मैंने कहा, चलो काली माई सोचेगी तो कर देगी मैं उनकी पूजा करता हूँ, मेरी कुल्दे भी है लेकिन जब सिली गोरी के एक मजदूर मुशलमान भाई को पदमस्तिरी की पदम खुसन का सम्मान मिला तो उस दिन मेरे मन में ये भाव जगा कि आम मैं उत्कृरिश्चान सद का प्रुष्कार अबस्त ले लूगा ये अंतर मन से बोध हुआ, क्यूं? मैंने कहा कि भाई यहां दिल्ली से बैठे बैठे, प्रधान मंत्री जी और ये पदम पुरुष्कार देने वाले जो लोग होते हैं उनकी द्रिष्टी वहां सिल्ली गोरी के एक चाए बगान के एक गरीब निर्धन मुसल्मान के को देख लिया, चून लिया इतनी दूर से तो मैं तो उनके पास हमेशा रहता हूँ, मुझको कशे नहीं देखेंगे? कशे नहीं देखेंगे? लेकिन साब मैं धन्य भागे साली हूँ कि आखिर मुझे देख लिया गया और आज मेरे गाओं के लोग टीवी पर देख रहे होंगे उनकी चाहती कितनी फूलती होगी आपने मुझे सम्मानित नहीं किया है हिंदुस्तान के करोर, निर्धन, निर्वल, पिछडे, दलित, उपेक्षी, उफासित, फीडित, परतारित वो गरीवनी मा जो खीचर में चलती थी कभी जीवन में सनलाइट और लाइबवा सब नहीं देखा ऐसे मा के गोद से निकले हुए एक किसान के पुत्र को आपने उत्कृष शांस दवनाया यह संसत की संविधान सभा की देन है साथ मुझे प्रेणा मिली थी उस दिन जिस दिन नरेंदर मोदी प्रदान मंतरी बने थे तो बैठे थे हम घर में हापस में चर्चा कर रहे थे यह उत्किर संसत के लिए आबेदन पर रहे थे मेरी पत्री ने कहा आप भी आप इदर भरवाओ किर्ची समीती के हमारे जो साथी सदस लोग थे उन्होंने कहा के हम लोग आपको एस्पांसर करेंगे तो हमने कहा कर दो भाई लेकिन मुझे हुआ कि मुझे जरूर उत्किरिष्ट उत्किरिष्ट माना जाएगा जो कि जब एक गरीब नी मजदूरी नी साधारन मा के कोक से जन्मा हुआ एक गरीब फुट पास पर सुने वाला चाय बेचने वाला भारत का प्रधान मंत्री बना है तो ये उत्किरिष्टांसर का पुरुष्कार कोई उससे बड़ा है मुझे क्यों नहीं मिल सकता है ये जो हमारे अंदर भाव जगते हैं प्रेड़ना ये लोग तंत्र की देन है वाहराजना जी बैठे हैं जब ये अध्यक्ष थे उत्तर प्रधेश के तो मैं उनके साथ कार्ज कर्म में ही ले जाते थे मुझे घुमाने के लिए एक बार दुर घटना हुई उसमें गारी में आग लग गई हम दोनों तो जल के मरी जाते भगवान को बचाना था इसलिए कि आज मुझको उत्तर अंसद कैसे पुरुषकार मिलता अगर मर गए होते जल के गारी में इस स्वर की कृपा थी मैं आप लोगों से ज़्यादा नहीं कोंगा इतना ही कोंगा कि मुझे विश्वास है इस अंसद में विश्वास है मुझे संभिधान में और विश्वास है मुझे इस देश की करोरों निर्धन निर्बल पिछड़े दलित उपिक्षीत उपहासित परतारीत उस गरीब मज़दूरों के विश्वास पर और मुझे विश्वास है उस डाक्टर लोहिया की बानी पर जिन्होंने मुझे कहा था हुकुम चन तुम अचूट निष्था के साथ मेरी बात को मान के आगे बरते जाओ एक नएक दिन आएगा जब हिंदुस्तान में किसी गरीब निर्धन निर्बल मा के कोक से जन्मा हुगा आती पिछड़ा का बेटा भारत का प्रधान मंत्री बन सकता है मुझे यहां तक लाने में बहुतो का जोगदान है साब आपको असंभब होगा मैं तो 1950 का संका स्विंग से बख हूँ और मेरे उमर के तो स्विंग से बख मिलें के भी नहीं क्योंकि मैं 1950 में संका स्विंग से बख बढ़ा और मेरी बिदमना देखे कि मैं शंका स्वंक सबक था रोज दोनों साम सखा जाता था और कालेज में समाजबादी जूबजन सभा में मंच पर से में डाक्टर लोही आगा जंडा लेके चलता था आन्ना मुझे समाजबादी पूछते थे कि स्वंक सबक हो कैसे यहां आते हो अन्ना सबक कोई पूछता था कि आप समाजबादी पाती में जाते हो यहां क्यों आते हो दोनों में कोई नहीं पूछते थे अजादी के साथ मैं काम खिया मैं प्रार्थना करूँगा धन्यबाद दूँगा कि मेरे उपर डाक्टर लोहिया और चोधरी चरंशिंग जी हैं और करपुरी ठाकुर विहार के थे निर्धन, निर्बल, मजदूर, बासी भात खाने वाला नाई का बेटा वो मेरे साथ ही और विहार के नेता थे मैं उनकी गरीवी में राते हुए उन्हें जो देश को एक प्रकास दिया था रोशनी दी थी हिंदूस्तान के अंदर उन्होंने एक जमात खरा की थी उसके लिए मैं उनका मेरे उपर अशर है लोगों को ये आशर लगता है कि मैं आल इन वन कैसे बन गया समाजबादी भी बन गया लोहियाबादी भी बन गया चरहन सिंग के साथ भी करगुरी टैकुर के साथ भी और दीन दियाल जी का भी गीत गाता हूं तो भाई हिंदुस्तानी हूँ मैं इस देश में सर्व धर्म समभाव है सर्व समाज समभाव है दीन दियाल जी कहते थे समरस समाज डोड़िया कहते थे समता समाज इसलिए मैंने उसको अपने जीवन में अंगिकार किया है कि सब की घीत मैं गाता हूँ भारत की गीत सुनाता हूँ मैं गाउं से रहने बाला हूँ मैं गाउं की गीत सुनाता हूँ मैं किसान का बेटा हूँ किसान का गीत सुनाता हूँ आप सबों को धन्यवाद बहुत बहुत आपके प्रतिया अनुग्र है कि आपने मुझे उत्कृिष्ट सांसद बनाया जब नाम सुनता हूँ उत्कृिष्ट तो मुझे लगता है कितना बड़ा हो गए हमाई शाइद लगता है कि गीता में भगवान कृष्णी जो विराट लुब दिखाया था साइद उत्कृिष्टा परदान किये आपने 77 से आया 42 बरस तक इसंसद के गुंबन के नीचे घुमते रहा गीत सुनाते रहा अब तो साइद मैं सुना भी नहीं लगने वाला हूँ जीवन के इस अंतिम चरण में 42 बरस तक इसंसद में रहने के बाद अंतिम में आपने उत्कृिष्ट ताका पुरसकार दे करके जो बिदाई समारों में मुझे समानित किया है इसके लिए मेरा समाज मेरे छेत्र के मधवनी के गाउं के गरीव किसान सभी आपके लिए नुग्रीत रहेंगे साहाब सभी आपके लिए नुग्रीत रहेंगे बहुत बहुत धन्यवार